हेलो एवरीवन, आपका अपना दोस्त मनोज कुमार यानी कि मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल BCA Pathshala पर। आज का यह वीडियो बहुत समय बाद आ रहा है, लेकिन एक खुशखबरी के साथ आया है। जैसा कि आप सब लोगों को थंबनेल देख करके पता ही चल गया होगा कि आज मैं क्या अनाउंसमेंट करने वाला हूँ। यहाँ पे आपका जो है BCA का आपका एक सब्जेक्ट है जो कि फिफ्थ सेमेस्टर में भी एग्जिट करता है, जिसका नाम है Numerical Method. उसका मैं यहाँ पे कंप्लीट स्टडी पैकेज आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ और इसकी हर एक वीडियो आपकी किस तरीके से आएगी ये भी बताऊंगा। बस वीडियो में आप बने रहिए और किस तरीके से मैं इस कोर्स को आपको पढ़ाने वाला हूँ इसकी भी आज ही मैं पूरा इंडेक्स बता दूंगा, जिससे आप जो यहाँ पे पढ़ना चाहते हैं एक्चुअल में वो चीज़ आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई जा रही है या नहीं, उस बात का आप पहले सेटिस्फेक्शन यहाँ पे ले लें। अदरवाइज़ मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका यहाँ पे टाइम बर्बाद हो या आप यहाँ पे मेरी वजह से अपना टाइम बर्बाद करें या मेरे को बाद में फिर गालियाँ दें। सो चलिए मैं यहाँ पे कुछ इसके एडवांटेज, इसके प्लस पॉइंट और इसके बहुत सारे तरीके कि मैं किस तरीके से पढ़ाऊँगा और आपको किस तरीके से पढ़ना है इसमें और किस तरीके से मैं इसमें इंडेक्स रखूँगा, वो सब कुछ अभी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। बस आप बने रहिए। सबसे पहले हम इसका एक प्लस पॉइंट की बात कर लेते हैं दोस्त। इसका पहला प्लस पॉइंट कि आप देखिए, जैसा कि अभी कोविड चल रहा है, राइट। कोविड के समय जो हमारी ऑनलाइन क्लासेस की जा रही हैं, जो हमारी ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, उन ऑनलाइन क्लासेस में हमें वो बेनिफिशियल जो स्टडी मटेरियल है वो नहीं दिया जा रहा है कि हमारे लिए इतना फ़ायदेमंद हो जिससे हम अपने डाउट क्लियर कर सकें या हम अपने एग्ज़ाम को अच्छे से क्लियर कर सकें या अपने एग्ज़ाम में अच्छे से उस क्वेश्चन का रिप्रेजेंटेशन दे सकें, राइट। सो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे नहीं कर पा रहे हैं। कॉलेज में पढ़ा भी रहे हैं तो एक व्हाट्सअप पे एक ग्रुप बना लेते हैं बंदों का और वहाँ पे क्या करते हैं, जो भी स्टडी है उसका फ़ोटो क्लिक किया और भेज दिया बच्चों को, कह दिया कि इसे सॉल्व आउट कर लो। यार ऐसे नहीं होता है, ये Numerical Method है, ये मैथ है भाई, थ्योरी नहीं है कि आप कर लेंगे उसे देख के, ठीक है। आपको अगर आज मैं एक यहाँ पे क्वेश्चन लिख दूँ बड़ा सा और उसे डायरेक्ट लिख दूँ यूँ करके, ठीक है, तो यार तुम में से कोई वीडियो नहीं देखेगा, कहेगा भाई ऐसे तो फिर हम अपनी बुक से ही पढ़ेंगे, कोई जो रेफरेंस बुक है, ठीक है, तो नहीं आएगा इतनी जल्दी समझ में। जो एक हम विजुअली चीज़ों को देखते हैं या हम सुनते हैं उन चीज़ों को, तो वो हमें ज़्यादातर याद रहती हैं, हम समझ पाते हैं उन चीज़ों को और उसके अकॉर्डिंग हम अच्छे से रिप्रेजेंट कर पाते हैं एग्ज़ाम में कि अच्छा एक्चुअल में हमें ये करना है। तो ये ऑनलाइन स्टडी तो हम भी करा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आप जो है अपने डाउट भी पूछ सकती हैं, डाउट आप यहाँ पे पूछ सकते हैं, ठीक है। डाउट आपको डाउट पूछने के लिए टेलीग्राम को यूज़ करना पड़ेगा, तो आप टेलीग्राम को यूज़ कीजिए, ठीक। और उसके लिए हम एक ग्रुप बना देंगे, आप वहाँ से जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। अब सेकंड प्लस पॉइंट इसका सुन लीजिए, आपको यहाँ पर जो है स्मार्ट वर्क कराया जाएगा।
अब स्मार्ट वर्क आप सोच रहे होंगे भाई कैसे किया जाएगा, तो स्मार्ट के साथ में देखिए भाई हमने किया है हार्ड वर्क, तो आपको भी हार्ड करना ही पड़ेगा और कंसिस्टेंसी एंड डिसिप्लिन रखना होगा, तभी आप सफल हो पाओगे इस सब्जेक्ट में। अभी हम आपको बता दे रहे हैं, ठीक है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, फिर भी इतना टफ नहीं है ये, एकदम फ़नी की तरीके से आपको इस कोर्स को मैं पढ़ाने वाला हूँ, एकदम फ़नी वे में, ठीक है, एकदम फ़नी होगा। अब कैसे होगा देखिए, हम इसकी सबसे पहले जो है थर्ड यूनिट करेंगे। कौन सी थर्ड यूनिट? आप कहोगे भैया आप तो पूरा का पूरा हमारा जो इंडेक्स उसे ही ख़राब करे दे रहे हो। नहीं यार, मैं इंडेक्स नहीं ख़राब कर रहा हूँ। अगर आपको वीडियो में ना समझ में आए तो आप कहना मेरे से, आपको कमेंट के थ्रू ज़रूर मेरे को बताना है। सेकंड चीज़, हम इसमें पढ़ेंगे फिर आपकी फोर्थ यूनिट, ठीक है ना भाई। फोर्थ ऐसे ही लिखते हैं या ऐसे लिखते हैं, जो भी है यार देख लेना है ना, भूल जाते हैं हम रोमन संख्याएँ। और आपका फिर हम पढ़ेंगे फिफ्थ यूनिट, ठीक है। अच्छा फोर्थ ऐसे लिखते हैं, ठीक है भाई, अब ठीक है, फोर्थ एंड फिफ्थ, ठीक। फिर उसके बाद पढ़ेंगे हम फर्स्ट यूनिट, और फर्स्ट यूनिट के बाद फिर हम पढ़ेंगे यहाँ पे सेक, सेकंड, हाँ सेकंड यूनिट, राइट। ये इस तरीके से अपना इंडेक्स रखेंगे। अब आप सोच रहे होंगे इस इंडेक्स में भाई ऐसे कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, तो उन टॉपिक्स को जानने के लिए ना आप वीडियो के अभी डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ पे जाके देख लीजिए, मैंने लिख रखे हैं। और वहाँ पे अगर आपके सारे टॉपिक्स मैच कर रहे हैं, जिन टॉपिक्स को आप पढ़ना चाहते हैं, तो इस वीडियो में या इस कोर्स को आप फॉलो कीजिए। और इस कोर्स में आपको जो है एग्ज़ाम के रिगार्ड्स बहुत सारी चीज़ें दी जाएंगी। जैसे मान के चलिए आपका एक लेक्चर है, उस लेक्चर में आपको पीडीएफ भी दी जाएगी, ठीक, उस लेक्चर में आपको पीडीएफ भी दी जाएगी जो भी यहाँ पे पढ़ाया जाएगा। लेकिन आपको प्रॉमिस करना होगा मुझसे, आप जब भी कोई लेक्चर देखेंगे एक नोटबुक, ठीक है भाई, एक नोटबुक अच्छे से रख लें डाउट सेशन की, क्योंकि जो भी मैं ओरली बोलूँगा वो उस नोट्स में आपको लिखा हुआ नहीं मिलेगा, इसलिए जो भी बोलूँ उस पॉइंट को नोट डाउन कर लें, ठीक। सेकंड चीज़, जब आपको ये पीडीएफ दी जाएगी तो इसमें आपके लिए प्रॉब्लम्स दी जाएंगी, जो भी आपको टॉपिक पढ़ाया जाएगा, जो भी आपका कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर किया जाएगा, उसके रिगार्ड्स यहाँ पे प्रॉब्लम्स होंगी, वो आपको सॉल्व करनी है, ठीक। उसके आंसर भी आपको दे दिए जाएंगे, केवल आंसर। और उसके बाद हमारे जब सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे हमारे यहाँ तक, उसके बाद हम डाउट सेशन क्लियर आउट करेंगे आपके, ठीक है। हर संडे को डाउट सेशन चलेंगे फिर आपके आपके जैसा कि दिसंबर के लास्ट में एग्ज़ाम होंगे, जब तक तो ये कोर्स कब का कंप्लीट भी हो चुका होगा। और ये जो कोर्स रहेगा आपका थर्टी प्लस वीडियोस तो इसमें आएंगी आएंगी, अगर स्मार्ट तरीके से करते हैं तो। और ये कोर्स इतना टफ नहीं है, ठीक है। आप इस चैनल पे आए हो तो आपको एक एक चीज़ समझ में आएगी, इस बात का मैं प्रॉमिस करता हूँ आपको।
और अगर हम इसमें केवल गधाओं की तरह काम करते हैं ना, लाइक बस हार्ड वर्क करने में लगे दिन रात, तो इसमें हो सकता है हंड्रेड प्लस वीडियो भी पहुंच जाए, तो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन ये थर्टी प्लस जो वीडियो होंगी ना, आपको एकदम सेटिस्फैक्शन दिला देंगे, ठीक। और ये थर्टी प्लस भी वीडियो जाएँ मुश्किल है, मुझे नहीं लगता कम ही वीडियो रह जाएंगे, बल्कि आपको यहाँ पे कोर्स अच्छा प्रोवाइड करना। और हाँ, सेकंड चीज़, आपका जैसे कि लेक्चर अगर वन आवर का भी हो जाए तो प्लीज़ आप उस लेक्चर को छोड़ के ना जाएं और स्किप ना करें लेक्चर को, वरना मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है इसमें। अगर आपका कोई भी पॉइंट छूटता है तो आप बाद में ये नहीं कहना कि भैया आपकी वजह से हम फेल हो गया, कुछ और हो गया, हमें यार फिर कंसेप्ट समझ में नहीं आया, ठीक। सो आपको लेक्चर पूरा देखना है, चाहे एक मिनट का वीडियो ये देखना पूरा वीडियो है, ठीक है। आप लोगों की सबसे बड़ी गलती है यही होती है कि आप छोटे छोटे वीडियो देखते हैं छः छः सात सात मिनट के, यार उनमें क्या स्टडी मटेरियल होगा आप सोचिए। जब एक टॉपिक आपका कॉम्प्लेक्स नंबर का है सपोज़, और दूसरा भी कॉम्प्लेक्स नंबर का है, एक वीडियो सात मिनट का है और एक मिनट और एक एक घंटे का है, तो यार आप खुद सपोज़ कीजिए ना, एक मिनट वाले से आप ज़्यादा सीख जाओगे, छः मिनट वाले से ज़्यादा सीख जाओगे, एक घंटे से ज़्यादा सीखोगे ना आप, तो उस वीडियो को देखिए, उसमें ज़्यादा चीज़ें आपको सीखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। सो अब मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ। देखिए, मैं किसी भी, मैंने अभी जो भी बात बोली कि हमें जो भी स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जा रहा है ऑनलाइन और हमारे कॉलेज के द्वारा, वो हमारे लिए बेनिफिशियल नहीं। मैं किसी भी कॉलेज को यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं कर रहा, किसी भी कोचिंग सेंटर को इन्वॉल्व नहीं कर रहा। एक्चुअल में यार ये स्टूडेंटों का ही इन्वॉल्वमेंट है। मैं भी एक स्टूडेंट हूँ, मुझे पता है यार कि मैथ ऐसे पल्ले नहीं पड़ता है यार। हम कितनी भी कोशिश कर लें, हमारे सामने अगर कोई सॉल्व पेपर आ जाए हमारे नहीं पल्ले पड़ेगा, राइट। सो टेंशन ना लीजिए, ये कोर्स आपका जो है मंडे, मैं अभी भी बता दे रहा हूँ, मंडे प्लस वेनसडे एंड आपका फ्राइडे को, ठीक, सिक्स पी एम इवनिंग में इसकी वीडियोस आएंगी। ओके, इवनिंग में इसकी वीडियोस आएंगी, तो आप देखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कर दें उन लोगों के लिए जो BCA में है या जिनके पास आपका न्यूमेरिकल मेथड्स है, जिससे कि उनकी और भी हेल्प हो सके। तो चलिए मिलते हैं अब कोर्स के साथ ही सीधे मंडे को सिक्स पी एम पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।